संत कबीरदास जी का मानव इतिहास में बहुत ही सुंदर योगदान रहा है। इन्होंने अपने दोहों के माध्यम से सत्य को बहुत ही अनुपम ढंग से परिभाषित किया। आइए सुनते हैं इनके कुछ दोहे। कबीर मन तो एक है, भावई तहाँ लगाव, भावे गुरु की भक्ति करऊं, भावे विषय कमाव। संत कबीरदास जी कहते हैं, मन तो एक ही है, जहाँ अच्छा लगे वहाँ लगाओ, चाहे गुरु की भक्ति करो, चाहे विषय विकार कमाओ। विषय में मन आपको एक ही मिला है तो मन को आप यदि विषय में, विषय जो विष के समान बताए गए हैं, या तो आप उसमें लगाकर अपना जीवन को ख़त्म कर सकते हैं और या फिर मन को पूरी तरह से शांति में स्थापित करने के लिए विषयों से मन हटाकर आप करिए तो मन आपके पास में एक ही है। कबीर मनही गयंद है, अंकुश दे दे राखू, विष की बेली परिहारो, अमृत का फल चाखू। मन मस्ताना हाथी है, इसे ज्ञान का अंकुश देकर अपने वश में रखो और विषय विषलता को त्याग कर स्वरूप ज्ञान अमृत का शांति फल चखो। इसमें यही है कि इसमें कबीरदास जी बता रहे हैं कि मन को पूरी तरह से ज्ञान का अंकुश देकर जिस प्रकार से हाथी को अंकुश लगाकर उसको वश में किया जाता है, इस प्रकार मस्ताने हाथी की तरह से आपका मन है, उसको ज्ञान अमृत से अंकुश में लाइए आप। मन के मते न चालिए, मन के मते अनेक, जो मन पर असवार है सो साधु कोई एक। इसमें कबीरदास जी कहते हैं, मन के मत में न चलो, क्योंकि मन के अनेकों मत हैं। जो मन को सदैव अपने अधीन रखता है वह साधु कोई विरला ही होता है। अब भारी असंख्य विषय हैं और मन जब विषयों की तरफ पर भागने लग जाता है तो विषय अनंत है, तो उनके मन के भी, मन भी हमारे अलग-अलग हो जाते हैं। और इसमें बता रहे हैं कि विषयों से जो अपने आसक्ति हटा लेता है मनुष्य, तो वह कोई विरला ही होता है।